हेलो फ्रेंड्स, देखिए ऐसे क्वेश्चंस जो दिखने में काफ़ी बड़े होते हैं वो सॉल्व करने में उतने ही छोटे होते हैं। आपको कभी-कभी ऐसे क्वेश्चंस देख के लगता है कि यार बहुत टाइम लगेगा, लेकिन ये मात्र दो से तीन सेकंड का क्वेश्चन होता है। आप में से कुछ को पता भी होगा, लेकिन हम भी यहाँ पे सीखेंगे कि कैसे इन क्वेश्चंस को हम मात्र तीन से चार सेकंड में कर सकते हैं। देखिए ऐसे क्वेश्चंस को अगर मुझे करना हो तो मैं क्या करता, यहाँ पे सिंपली लिख देता, ये जो फर्स्ट वाला है हंड्रेड और यहाँ पे माइनस वन है अंडर रूट में, तो हम यहाँ पे प्लस कर लेते क्योंकि ऊपर जाता तो प्लस वन हो जाता और ये वन, इससे हमारा आंसर आ जाता कितना, ये टेन हो जाता और ये वन दैट इज़ इलेवन इसका आंसर हो जाता, ठीक है। बट अब यदि हमें लॉन्ग टर्म के लिए इसे याद रखना है कि कैसे हम इसको कर पा रहे हैं इतने कम समय में, तो आपको इसका तरीका भी पता होना चाहिए कि ये आया कैसे, तो वो भी हम लोग देख लेते हैं यहाँ पे। बस देखिए ऐसे क्वेश्चंस में एक्चुअली क्या होता है कि ये जो बीच के हैं आपके सामने ninety nine, ninety eight, ninety seven, ninety six या फिर ये टू, उससे पहले जितने भी नंबर्स हैं वो क्या होते हैं कि आपस में एक दूसरे से कट ही जाते हैं। जो फर्स्ट वाला टर्म होता है लास्ट वाला वही बचता है। आप काफ़ी सारे ऐसे क्वेश्चंस देखते होंगे। तो जैसे इसमें हमको क्या करना है, देखिए यहाँ पे है वन अपॉन अंडर रूट में हंड्रेड है और यहाँ पे है माइनस अंडर रूट में नाइन्टी नाइन। अब ऐसे क्वेश्चंस में आप बचपन में पढ़े होंगे कि जब नीचे कोई चीज़ लिखी हो उससे हमें ऊपर लाना होता है तो हम अगर नीचे माइनस है तो ऊपर प्लस का गुणा कर देते हैं। तो हम लोग यही चीज़ हंड्रेड माइनस की जगह पे प्लस करके ऊपर और नीचे क्या कर देते हैं, गुणा कर देते हैं, ठीक है। ऐसे ही इसको भी गुणा कर देते हैं, यहाँ पे हो जाएगा आपका हंड्रेड और यहाँ पे प्लस नाइन्टी नाइन। अगर माइनस है तो प्लस से हमको गुणा करना होता है, ऊपर नीचे दोनों करेंगे ताकि कोई इस पर इफेक्ट भी ना पड़े। बस अगर आपने ऐसे गुणा कर दिया तो आपका ऊपर जो होगा एक से अगर ये गुणा होगा तो इतना ही आ जाएगा, ये आपके पास कितना हो जाएगा हंड्रेड, ठीक है। और यहाँ पे आपका हो जाएगा plus under root ninety nine और यहाँ पे नीचे आपका ये देखिए, अगर इसको मैं एक ब्रैकेट में कर देता हूँ, इसको एक ब्रैकेट में कर देता हूँ, तो आपने पढ़ा होगा बचपन में कि A square, A square minus B square क्या होता है, यही होता है हमारा एक ब्रैकेट में ए प्लस बी और एक ब्रैकेट में ए माइनस बी, ठीक है। तो वही चीज़ यहाँ भी होगा, अगर मैं इसे ए मान लूँ, इसे बी मान लूँ, तो वही चीज़ है ए माइनस बी और ए प्लस बी, तो ये किसका फॉर्म हो जाएगा, A square minus B square के फॉर्म में हो जाएगा। इसका मतलब हमको इसका स्क्वायर और इसका स्क्वायर करके घटा देना है। तो अगर आप सौ का स्क्वायर करोगे तो अंडर रूट हंड्रेड का, तो अंडर रूट हट जाएगा और बचेगा हमारे पास हंड्रेड। और यहाँ पे अंडर रूट नाइनटीन को अगर आप स्क्वायर करते हो तो ये कितना हो जाएगा नाइन्टी नाइन। बस ये हमारा हंड्रेड में से नाइन्टी नाइन गया, कितना हो जाएगा एक। तो मतलब लास्टली हमारे पास कितना बचेगा under root hundred, under root hundred और ये plus under root ninety nine और टोटल के बाई वन केवल, राइट। तो ऐसे ही आपको ये जितने भी आगे के टर्म हैं ऐसे ही खोल देना है। तो जैसे ही आप इनको ब्रेक कर लोगे, ठीक है, जैसे ही आप इनको ब्रेक कर लेते हो तो आपके सामने क्या निकल के आ जाएगा, यहाँ पे अंडर रूट पहला जो निकल के आया hundred minus under root ninety nine और यहाँ पे देखिए माइनस लगा हुआ है यहाँ पे, तो आपको अब आगे ब्रैकेट लगा करके अंडर रूट नाइन्टी नाइन और माइनस है तो ऊपर जा कर के ये प्लस हो गया है, एक्चुअली यहाँ पे भी प्लस है और ये ऊपर जाके प्लस हो जाएगा अंडर रूट नाइन्टी एट। अब हमको यहाँ पे आगे देखना है कि यहाँ पे प्लस है, प्लस लगा दिया हमने, और ये क्या है आपका अंडर रूट नाइन्टी एट, ये भी ऊपर जाके प्लस हो जाएगा अंडर रूट नाइन्टी सेवन। ऐसे ही करते आप चले जाओगे लास्ट तक आपका ये बचेगा अंडर रूट टू प्लस में है तो, और ये ऊपर जाके प्लस हो जाएगा अंडर रूट वन। इससे क्या होगा कि ये नाइन्टी नाइन देखिए माइनस नाइन्टी नाइन से कट जाएगा, और ये जो अंडर रूट में नाइन्टी एट है, अंडर रूट में नाइन्टी एट, ये चूंकि ये माइनस इससे गुणा होगा तो ये माइनस हो जाएगा और ये प्लस है तो ये इससे कट जाएगा, ऐसे ही सारे के सारे कट जाएंगे। ये अंडर रूट टू भी जो इसके आगे अंडर रूट टू होगा उससे कट जाएगा, बचेगा केवल हमारा लास्ट में अंडर रूट वन। तो ये हमारे पास अंडर रूट हंड्रेड है, अंडर रूट हंड्रेड और ये अंडर रूट वन, ये प्लस है तो यहाँ भी प्लस हो जाएगा, इससे ये हो जाएगा टेन प्लस वन और ये हमारा आंसर निकल के आ जाएगा इलेवन, तो इसका इलेवन आंसर हो जाएगा। इसी तरीके से अगर आप और भी क्वेश्चंस को देखें तो जैसे ये क्वेश्चन है, इसमें भी अब आप डायरेक्ट कर सकते हो। यहाँ पे देखिए ये भी वैसा ही कुछ फॉर्म बना रहा है, ठीक है, मतलब नाइन, एक, एक सेकेंड, हाँ यहाँ पे देखिए under root nine minus under root eight है, अगर ये ऊपर जाएगा तो क्या हो जाएगा, under root nine plus under root eight हो जाएगा, और नीचे ए स्क्वायर बी स्क्वायर का फॉर्म बनेगा, A square minus B square का, तो अंडर रूट नाइन और under root eight, nine minus eight हो जाएगा और वन हो जाएगा बस। और यहाँ पे माइनस है तो अंडर रूट एट और अंडर रूट ये प्लस सेवन था, ऊपर जाके प्लस सेवन हो जाएगा, ऐसे हो जाएगा। तो ऐसे ही अंडर रूट एट से under root eight, under root seven से अंडर रूट सेवन ऐसे करते करते ये लास्ट वाला जो बचा है ये ऊपर जा करके प्लस हो जाएगा अंडर रूट फोर। तो आप देखोगे कि फर्स्ट टर्म जो है और लास्ट टर्म वही हमारे पास आ जाएगा under root nine plus under root four, इससे हमारा जो आंसर हो जाएगा तीन प्लस दो और ये हो गया हमारा पाँच, ये पाँच इसका क्या हो जाएगा आंसर हो जाएगा। तो देखिए कितना ईजी, हमको बस फर्स्ट टर्म को और लास्ट टर्म को देखना है और प्लस और माइनस को भी देखना है। देखिए जैसे मैं एक क्वेश्चन और बताऊंगा उसमें आप प्लस माइनस में कंफ्यूज हो सकते हो। ये क्वेश्चन है, इसमें देखिए अगर आप इसको ऐसे ही रहने देते हो और उसको ऊपर लेके जाते हो तो ये under root one minus under root two हो जाएगा, ठीक है। आप ऊपर किसका गुणा करोगे, माइनस से गुणा करोगे क्योंकि नीचे प्लस है, लेकिन अब जब नीचे की बारी आएगी तो वन माइनस टू हो जाएगा, इसलिए माइनस में आंसर आने का चांस हो जाएगा। हालांकि तब भी आंसर आ जाएगा लेकिन माइनस में अच्छा नहीं लगेगा। तो आपको पहले ही इसको क्या करना है, कन्वर्ट कर लेना है, मतलब आगे पीछे कर लेना है। इसको लिख लेना है one by under root two plus under root one, क्योंकि प्लस को इधर उधर तो कर ही सकते हो आप, तो ऐसे ही सारे के सारे हो जाएंगे। तो अब आप देखोगे कि जो हमारा अंडर रूट टू है वो भी यहाँ पे मौजूद है, यहाँ भी मौजूद है, तो कंफर्म है कि ये भी वैसे ही ओपन होगा, मतलब ब्रेक होगा, और ये under root two under root two से कट जाएगा, under root three under root three से कट जाएगा, under root four under root four से कट जाएगा ऊपर आ आके, ठीक है। और लास्ट में हमारा बचेगा ये अंडर रूट वन जो है, देखिए आपका कैसे बचेगा वो मैं भी बता देता हूँ। यहाँ पे जैसे ही आप इसको क्या करोगे, ऊपर ले जाओगे तो अंडर रूट टू और ये माइनस अंडर रूट वन हो जाएगा, क्योंकि नीचे प्लस है तो हम इसका गुणा करेंगे, और यहाँ पे क्या होगा अंडर रूट थ्री, जब इसको भी आप पलट दोगे तो under root three minus under root two हो जाएगा। ऐसे ही यहाँ पे क्या हो जाएगा, under root four minus under root three. और लास्ट में हमारा क्या है, इसको भी जब आप पहले वन ट्वेंटी वन को आगे आगे लिखोगे फिर वन ट्वेंटी को, तो आपके सामने हो जाएगा यहाँ पे under root one twenty one, यहाँ पे प्लस रहेगा और minus under root one twenty, ठीक है। तो इससे क्या होगा कि देखिए वन नहीं कटेगा, लेकिन अंडर रूट टू से अंडर रूट टू कट जाएगा, अंडर रूट थ्री से अंडर रूट थ्री कट जाएगा, ऐसे अंडर रूट फोर से आगे अंडर रूट फोर आएगा वो कट जाएगा। ऐसे ही आपका वन ट्वेंटी वन तो सबसे लास्ट वाला है तो ये भी नहीं कटेगा, लेकिन अंडर रूट वन ट्वेंटी आगे जरूर कोई वन ट्वेंटी होगा उसके साथ कट जाएगा, ठीक है। तो लास्ट में आपका क्या बचेगा, ये under root one twenty one और ये माइनस वन, तो हमारे पास आ जाएगा माइनस अंडर रूट वन को हम वन लिख सकते हैं और under root one twenty one को हम क्या लिख देंगे इलेवन, क्योंकि ग्यारह का स्क्वायर होता है एक सौ इक्कीस, तो हमारे ये आंसर आ गया ग्यारह में से एक गया दस। तो देखिए कितना ईजी हो गया आपके लिए। इसमें हमको क्या ध्यान देना था, इसमें हमको ये ध्यान देना था कि यहाँ पे हम लोग इंटरचेंज कर रहे हैं, अंडर रूट टू को पहले लिख रहे हैं, वन को बाद में, इसलिए वन जो है हमारा वो माइनस में आ जा रहा है, बाकी ये हमारा प्लस में ही रहेगा क्योंकि सब इसको इंटरचेंज करेंगे तो इसके आगे पहले प्लस ही है तो वो हमारा प्लस में ही रह जा रहा है, ठीक है। तो यहाँ भी देखिए फर्स्ट और लास्ट से ही हम आंसर ला ले रहे हैं, बस हमको थोड़ा सा प्लस माइनस का यहाँ पे ध्यान देना था, ठीक है। तो बस यही है आपका, इससे आप सारे के सारे क्वेश्चंस को ईजिली कर सकते हो। I hope कि ये आपको समझ में आया होगा। आपको फर्स्ट और लास्ट टर्म को बस ध्यान में रखना है, ठीक है। ओके, तो फिर चल चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में।